ओम शांति। आपका प्रश्न है, ट्रांस में कैसे जाते हैं? इससे पहले कि हम ट्रांस में जाना समझें, हम कौन से ट्रांस में जाना चाहते हैं, ये हमको बहुत अच्छी तरह समझना। क्योंकि ट्रांस शब्द अलग-अलग तरीके से प्रयोग किया गया है, इसलिए ट्रांस शब्द को पहला जो अर्थ दिया गया है अवचेतन या अवचेतन अवस्था। इस अवचेतन को सबकॉन्शियस भी कह देते हैं और डिक्शनरियों में बेड़ा गर्क हो गया है कि अनकॉन्शियस भी कह देते। सबकॉन्शियस, अनकॉन्शियस दोनों शब्द प्रयोग किए जाते हैं, जिसको आप समझ सकेंगे। उपसमाधि भी कहा है, तन्मयता भी कहा है, तन्मय अवस्था भी कहा है, नशा भी कहा है, बेहोशी भी कहा है, तो बेहोशी की हालत भी कहा है, भाव समाधि भी कहा है, मूर्छा, मूर्छा, मोह अवस्था और समाधि भी कहा है। एक ट्रांस के मीनिंग इतने सारे दे दिए हैं डिक्शनरी में, तो आप समझ सकते हैं कि हम किस ट्रांस की बात करें। यह हमें बहुत बहुत ध्यान से समझना होगा। कुछ लोगों ने ध्यान को भी ट्रांस कहा है।
अब ध्यान कौन सा? अब यदि हम यहाँ देखें तो उपसमाधि को भी, समाधि को भी और ऊपर दिया है उपसमाधि को भी ट्रांस कह दिया। अब हम कहाँ जाना चाहते हैं? इस बात को हमें बहुत बहुत अच्छी तरह समझना है। बहुत सारे सत्संगों में मैंने देखा बैठे बैठे वहाँ के वातावरण से वो बिल्कुल अलग हो जाते, उन्हें होश ही नहीं रहता कि मैं कहाँ हूँ। सारे उठकर चले गए हैं, वो वहाँ बैठा हुआ है। कहा जाता है कि ट्रांस में गया, ध्यान में गया हुआ है, समाधि में गया हुआ है। चाहे वो उपसमाधि हो, चाहे वो समाधि हो, चाहे वो ध्यान हो, वे आत्मा अपने शरीर को न्यूट्रल में छोड़कर शरीर से अलग हो गई। जैसे रात को सोते समय आत्मा गाड़ी को न्यूट्रल में खड़ा कर शरीर से अलग हो जाती है, इसको ट्रांस कहा गया। क्योंकि अब उसे वहाँ क्या हो रहा है वो उसे सामान्यता समझ में, स्मृति में या उसके दृष्टि में या उसके कानों द्वारा, उसके द्वारा प्राप्त नहीं हो रहा, वो परे हो गया है, वहाँ के वातावरण से वो अलग हो गया है। परंतु ये इतनी बड़ी भ्रांतियाँ हैं, एक एक ट्रांस को हमें अलग अलग तरीके से समझना हो।
ये हमारे मन की अवस्था है। बुद्धि, मन और संस्कार, ये तीन आत्मा की सूक्ष्म शक्तियाँ हैं। इन तीनों शक्तियों के द्वारा हम इस बात को समझ सकेंगे। मन का काम बहुत ध्यान से देखेंगे कि आत्मा की तीन ये सूक्ष्म शक्तियाँ हैं। इनके द्वारा आत्मा कार्य करता है। मन, बुद्धि और संस्कार, ये हम देख सकते हैं। हम इसे इलेक्ट्रॉन के साथ, न्यूट्रॉन के साथ और प्रोटॉन के साथ समझने का प्रयास करेंगे। जैसे आत्मा वैसे एटम। एटम में भी तीन चीजें हैं, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। आत्मा में भी तीन चीजें हैं, मन, बुद्धि और संस्कार। मन इन आँखों से ना देखी जा सकने वाली आत्मा की आउटर लेयर है, जो बुद्धि और शरीर के बीच एक मीडिएटर है, जो चेतन अवस्था का प्रतीक है। हर क्षण, क्षण का भी, सेकंड का भी हम बहुत छोटा पार्ट देखें, ये पार्ट एक्टिव रहता है। जो कुछ भी बॉडी से मैसेज आता है वो बुद्धि के पास पहुंचाता है, और बुद्धि जो मैसेज करता है करने के लिए वो बॉडी से कराता है। ये है चैतन मन कहो, मन कहो, जो मर्जी कहो।
जबकि डिक्शनरी मन और बुद्धि में कोई अंतर नहीं समझती। वो मन को भी माइंड कहती है और बुद्धि को भी माइंड कहती है। अब परमपिता परमात्मा ने आकर समझाया कि बच्चे, मन, बुद्धि और संस्कार ये तीन आत्मा की सूक्ष्म शक्तियाँ हैं। बुद्धि सारा दिन जो निर्णय करती है उसका आधार होता है उसके द्वारा अपने लिए बनाया गया संविधान, कानून या ऐसे नियम जो उसने अपने जीवन के लिए स्वीकार किए हैं, जिसे हम साधारण भाषा में आदत कह देते। अब इस मन, बुद्धि और संस्कार की गतिविधि में हम देखेंगे कि बुद्धि ही निर्णय करने की शक्ति रखती है, बुद्धि ही संस्कार बनाती है, बुद्धि ही संस्कार बदलती है। जब संस्कार मन पर कंट्रोल करना शुरू करते हैं, इसे कहा जाता है अर्धचेतन या अवचेतन। अर्धचेतन कहें या अवचेतन कहें, क्योंकि इसको जो कंट्रोल कर रहे हैं वो कर रहे हैं उसके अपने संस्कार। चेतना वहाँ काम नहीं कर रही है। 90% हम जो कुछ भी सारा दिन कर रहे होते हैं वो हम अपने संस्कारों के आधार पर कर रहे होते हैं। बुद्धि इन्वॉल्व नहीं होती, बुद्धि से पूछने की जरूरत नहीं होती। मन ऑटोमेटिक आदतों के अनुसार सारे काम करता रहता है। जो भी आदतें हैं, सारी आदतें मन को डायरेक्ट कंट्रोल कर रही हैं, वो है अर्धचेतन या अवचेतन। बुद्धि जहाँ कंट्रोल कर रही है वो है चेतन। और ये तभी होता है जब कुछ नया रूटीन से अलग करना है।
परंतु अचेतन में बुद्धि भी काम नहीं कर रही। बुद्धि के द्वारा जो उसे ऑर्डर दिया गया है या कानून बना दिया गया है, वो भी वर्क नहीं कर रहा, तब उसे कहा जाता है अचेतन। क्योंकि चेतना किसी भी रूप में नहीं है। ऐसी अवस्था में आत्मा इस शरीर को छोड़कर अलग होती है, इस गाड़ी को ही न्यूट्रल में करके उतर जाती है, गाड़ी चल रही है, परंतु वह कुछ अलग ही दुनिया में गई। वो इस स्थूल दुनिया में भी जा सकती है और स्थूल दुनिया के दृश्य देखकर आ सकती है और बता सकती है, और वो सच भी हो सकता है यदि उसकी स्मृति राइट है तो, एक्यूरेट है तो। और जहाँ आप ट्रांस की बात पूछ रहे हैं वो है परमपिता परमात्मा कहते बच्चे, मैं उन आत्माओं को जो दृश्य दिखाता हूँ, जो संदेश देना होता है, उनकी डोर मैं खींचता। जिसे मैंने दादियों से पूछने के बाद समझा कि आपको क्या होता है, कैसा होता है, तो दादियों ने बताया कि हम तो बैठ जाते बाबा की याद में, जो संदेश हमें बताया जाता है ये हमारे पास होता है और फिर हम इस बॉडी से अलग हो जाते हैं। परमात्मा हमें खींच लेते हैं, परमात्मा हमें दृश्य दिखाते हैं, हमें जो संदेश देना होता है वो संदेश देते हैं।
जो हम फिर आकर आप सबको सुनाते। दो दादी गुलजार जी बैठकर उसको लिखा करते थे। क्या देखा, क्या था वहाँ, क्या कहा गया था, जबकि वहाँ आवाज नहीं है, केवल लिप्स रीडिंग से मैसेज मिला और फिर सुनाते। तो ये ट्रांस में जाना, यहाँ से वो अलग हैं और वहाँ जो दृश्य, जो संदेश परमात्मा उनको दे रहे हैं, वो यहाँ आकर सुना रहे। ब्रह्मा कुमारीज में आने से पहले भी मैंने ट्रांस को देखा। वो ट्रांस, वो आत्माएँ खुद नहीं जाती, उसमें अन्य आत्मा उनके शरीर का आधार लेकर वो जहाँ है वहाँ वो शरीर सुप्त अवस्था में है और वो आत्मा उनके शरीर का आधार लेकर अपना जो संदेश है या आपके कोई प्रश्न है, आपकी कोई समस्याएँ हैं, उनका समाधान आकर करती है पर काया में प्रवेश कर। ये भी ट्रांस है उस आत्मा के लिए, क्योंकि उधर उसने अपने शरीर को सुप्त अवस्था में छोड़ दिया है और इधर आकर वो पार्ट बजा रही है। यहाँ परमात्मा ने उनको नहीं खींचा है, परंतु यहाँ उन आत्माओं का कार्मिक अकाउंट अन्य आत्माओं के साथ है, जिसके आधार से वो अपने शरीर को छोड़कर पर काया का आधार लेकर अनेकों आत्माओं के साथ अपना कार्मिक अकाउंट बराबर कर रहे। ये भी ट्रांस में जाना है।
इसी प्रकार संन्यासी, जिसे आपने उपसमाधि शब्द देखा और एक समाधि शब्द देखा। उपसमाधि में कहीं-कहीं बीच में उसका अर्ध चेतन मन काम कर लेता है, परंतु सामान्यता वो जिसे हम आधी नींद भी कह सकते हैं, गहरी नींद नहीं है। उसे कभी-कभी शरीर के द्वारा कुछ महसूस होता है और वे उसे इग्नोर कर देता है। वो सब अर्ध चेतन में आते हैं। जैसे किसी का घर रेलवे लाइन के पास है, अब उसके मन में ये बात, गाड़ी जाती है, गाड़ी आती है, परंतु उसे अब सुनाई क्यों नहीं देती? ये अर्ध चेतन अवस्था है। गाड़ी गई परंतु वो डिस्टर्ब नहीं हुआ, वो उसका आदि बन चुका है, वो संस्कार बन चुका है। गाड़ी आती है, गाड़ी जाती है, परंतु वे नींद में ही रहता है। आधी नींद में, एक पूरी नींद होती है, गहरी नींद, जिसमें उसे वह आवाज सुनाई नहीं देती, परंतु अर्ध चेतन या जिसे हम कहेंगे उपसमाधि की अवस्था, जिसमें उसे गाड़ी की आवाज तो सुनाई देती है, परंतु वे उसे इग्नोर कर देता है। अपने ध्यान में, अपने विचारों में खोई हुई अवस्था में उसको विघ्न नहीं बनने देता। ये उपसमाधि कहेंगे। समाधि में उसे कोई डिस्टरबेंस नहीं होती, डिस्टरबेंस यहाँ भी नहीं है, परंतु यहाँ उसे स्मृति है, बीच में मिक्सिंग है कि गाड़ी गई थी। और यदि उसे वो सीटी की आवाज या उस गाड़ी की आवाज या कुछ ऐसी विशेष निशानी है तो वो किस टाइम पर जाने वाली गाड़ी है तो वो भी उसे याद रह सकता है। परंतु उसके कारण उसके अपने उस ध्यान की अवस्था में कोई फर्क नहीं पड़ता।
परंतु उसे स्मृति है। मीन्स संपूर्ण समाधि नहीं है। परंतु समाधि में वो कहाँ गया, कहाँ घूम कर आया, ये किसी किसी को याद रहता है, किसी को याद नहीं भी रहता। सपने की तरह किसी को सपने पूरे याद रहते हैं, किसी को याद नहीं रहते। सपने में और समाधि में अंतर को हम ध्यान से देखेंगे। सपने उस आत्मा के अपने कहीं ना कहीं किसी ना किसी जीवन की घटनाओं से जुड़े, परंतु समाधि में वे वर्तमान में किसी स्थान विशेष पर जाकर कुछ एक्टिविटी करके आया, परंतु उसमें कोई एक्टिविटी नहीं है। ये हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है। तो कौन सा ट्रांस जाना है, किस ट्रांस में जाना है, यदि हमें परमात्मा के पास जाना है, परमात्मा से संदेश लेकर आना है, उसके लिए जो जो मैंने दादियों से समझा, तो उस समय उनकी ज्ञान, उनकी समझ से क्या होना चाहिए वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। पहली बात जो बहुत महत्वपूर्ण है कि सारा दिन आप मेरी तेरी अपना पराया के अंतर को भूले हुए आत्मिक स्थिति में होना जरूरी है। जो हमने दादी गुलजार में विशेष रूप से देखा, व्यर्थ संकल्प नहीं, व्यर्थ बोल नहीं, ये बहुत बहुत महत्व रखता। ये अभिव्यक्ति तभी हो सकती है जब बहुत अच्छी तरह अपने आप को समझा दिया हो कि व्यर्थ देखना नहीं, व्यर्थ सुनना नहीं। तो व्यर्थ बोल, कर्म और संकल्प होंगे ही नहीं। तब परम पिता परमात्मा चाहे तो उन्हें अपनी तरफ़ खींच उन्हें कोई संदेश देना है तो वो उन्हें बुला ले। परंतु बाकी ट्रांस में जाना तो wastage of time, wastage of energy. इसीलिए बाबा ने ट्रांस में जाने का पार्ट बंद करवाया। उस घटना से आप समझ जाएँगे सब कुछ। बाबा ने मुरली शुरू करने से पहले एक तरफ़ एक बहन बैठी हुई है, एक तरफ़ एक भाई बैठा हुआ है, दोनों संदलियों पर, जैसे योग में बैठते थे बाबा के साथ। उन दोनों को कहा कि तुम ट्रांस में जाओ, और वो दोनों ट्रांस में चले गए, क्योंकि सबको आदत बढ़ चुकी थी ट्रांस में जाने की, सबको नहीं तो मैक्सिमम। अब बाबा ने मुरली शुरू कर दी। जब मुरली पूरी हो गई और वो ट्रांस से वापस आ गए तो पूछा कि आज बाबा ने क्या पढ़ाया? कहा, बाबा हम तो ट्रांस में थे, हमें क्या पता बाबा ने क्या पढ़ाया। बच्चे, ये तो बहुत बड़ा घाटा हो गया।
परमपिता परमात्मा परम धाम से आकर पढ़ा रहे हैं और हमने सुना नहीं। इसका मतलब ट्रांस तो ठीक नहीं है। आज से ट्रांस में जाना बंद। बाबा ने ट्रांस में जाना बंद करा दिया, फिर ट्रांस में जाएँ क्यों? बाकी निर्णय आपका कि आपको ट्रांस में जाना है या नहीं जाना है, परंतु इस विधि को जानना ये आपका अधिकार था। आपने इसे जाना और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। यदि कोई प्रश्न है तो nine two one three one zero six nine eight six पर केवल टेलीग्राम करें। Nine six five zero six nine double two seven zero पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।